दोबरी दिन वाल्दी वस्थोक के शान्त और प्रकास में वातावरण में आपके साथ समवाद करना एक सुख़द अनुभव है सुख़ का उजाला यहां से होकर दूनिया में फैलता है और पूरी दूनिया को उर्जावान बनाता है मुझे पुरा विश्वास है कि आज का हमारा यह मन्थन केवल फारिस्थी नहीं बलकि पूरी मानव जाती के कल्यान के प्रयासों को नई उर्जा और नई गति देगा इस महत्वपुन अवसर को मुझे हिस्सा बनाने के लिए मैं अपने मित्र राश्पति पूतिन का आभारी हूँ राश्पति जी ने मुझे यह निमंत्रन भारत के आम चुनाव से और महौर लग गई फ्रेंड्स दो साल पहले राश्पति पूतिन के ने मुझे सैंट पिटर्सबर्ग एकोनॉमिक फार्म में आमंत्रित किया था यूरोप के फ्रंटियर से पैसिफिक के गेटवे तक मेरी भी एक प्रकार से ट्रांस साइबेरियन यात्रा हो गई है वालदी वस्तोग यूरेशिया और पैसिफिक का संगम है या आर्केटिक और नौर्धन सी रूट के लिए अवसर खोलता है रूस का करीबन तीन चौथाई भुभाग एशिया है फोर भारीस्ट इस महान देश की एशियन आइडेंटिटी को सुद्रट करता है इस खेत्र का आकार भारत से करीब दो गुना है इसकी आबादी सिर्फ छे मिलियन है लेकिन यह रीजन खनीच, ओल और गैस जैसे प्राकृति संसाधनों का धनी है यहां के लोगों ने अपने अथत परिश्थरम, साहस और इनोवेशन से नेचर की चुनोतियों पर विजय पाई है यही नहीं कला, विज्ञान, साहित्य, स्पोर्ट्स, इंडिस्री और एडवेंचर मानव गतिविदी का ऐसा कोई एरिया नहीं है जिसमें फार इसके लोगों ने वार्दी वस्तोक के बाशिंदों ने सफलता हासिल ना की हो साथ ही उन्होंने रूस और उसके मित्रों के लिए भी अनेक आउसर बनाए है फ्रोजन लेंड को फ्लावर बेड में बदलकर एक सुनहरे फ्यूचर का आधार तियार किया है कल राश्पती पुतिव के साथ मैंने स्ट्रीट अब दे फार इस एक्जिवेशन देखा यहां की वीवित्ता लोगों की प्रतिभा और टेक्नोलोजी की विकास ने मुझे बहुत ही प्रभावित किया है इन में प्रगती और सहियोग की अपार संभावनाए मैंने मैसूस किये है फ्रेंट्स भारत और फारिस का रिस्ता आज का नहीं बहुत पुराना है भारत वो पहला देश है जिसने वालदी वस्तोक में अपना काउंसिलेट खुरा तब भी और उससे भी पहले भारत और रूस के बीच बहुत ही भरोसा था सोवियत रूस के समय भी जब अन्य विदोशियों पर यहां आने पर पाबंदिया थी वालदी वस्तोक भारतिय नागरिकों के लिए खुला था रक्षाव और विकास के बहुत सा साजो सामान वालदी वस्तोक के जरिये भारत पहुंचता था और आज इस भागिदारी का पेड अपनी जड़े गहरी कर रहा है दोनों देशों के लोगों के लिए सुक समरुद्धी का सहारा बन रहा है भारत ने यहां एनर्जी सेक्टर और दूसरे नेच्रल डिसोर्सीज जैसे डाइमन में महत्वपुन निवेश किया है सखादिन के ओइल फिल्ज भारतिय निवेश की सफलता का एक उत्तम उधारन है फ्रेंट्स राश्प्रती पुतीन का फारिस के लिए लगाव और उनका वीजन इस खेत्र के लिए ही नहीं भारत जैसे रूस के पार्टनर्स के लिए अभूत पुर्वा अवसर लेकर के आया है उन्होंने रश्यन फारिस के विकास को नेशनल प्राइरिटी फोर दर ट्वेंटी फॉस्स सेंजूरी गोशित किया है उनकी होलिस्टिक एप्रोच यहां जीवन के हर पहलू को एकोनामी हो या एजुकेशन हेल्थ हो या स्पॉर्ट्स कल्चर हो या कॉम्मिनिकेशन ट्रेड हो या ट्रेडिशन हर एक को बहतर बनाने का प्रेयक प्रयास है एक और उन्होंने इन्वेस्ट्मेंट के रास्ते खोले हैं तो दूसरी और सामाजिक सेक्टर्स पर भी उतना ही ध्यान दिया है मैं स्वयम उनके इस वीजन से प्रभावित हुआ हूँ और इसे शेर भी करता हूँ भारत उनकी इस वीजनरी जर्णी में कदम से कदम मिलाकर रूस के साथ चलना चाहता है मैं अपने अनुभव के अधार पर कर सकता हूँ कि फारिश और वालदी वस्तोक के रेपीड संतोलीत और समावेशी विकास के लिए राश्पति पूतिन का विजन जरूर काम्याब होगा क्यूंकि यह रियालिस्टिक है और इसके पीछे यहां के मुल्यवान संसादनों और लोगों की असीम प्रतिभा है उनके वीजन में इस रिजन के लिए और यहां के लोगों के लिए सम्मान और प्यार जलकता है भारत में भी हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र के साथ एक नए भारत के निरमाण में जुटे है 2024 तक भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की एकनामी बनाने के संकल्ब को सिद्ध करने में जुटे है तेजी से बढ़ते भारत और उसकी प्रतिभागी इस रीजन से भागिदारी एक और एक और एक ग्यारव बनाने का अईतिहासिक मौका है फ्रेंट्स इसी मोटिवेशन से हमने इस्टन एकोनामिक फोरम में हमारे पार्टिसिपर्शन के लिए अभूत पुर्वत तैयारी की कई मंतरी चार राज्यों के मुख्य मंतरी और करीब 150 बिजनेस लीडर्स यहां आए उन्होंने राश्पती के विशेश दूथ फारिस्ट के सभी 11 गवर्नर्स और उनके बिजनेस लीडर्स से मुलाकात की रूस के मंतरी और फारिस के बिजनेस लीडर्स भी भारत आए मुझे यह बताते हुए खुशी रही हैं कि हमारी इन कोशिसों के बहुत ही अच्छे परणाम आ रहे हैं एनर्जी से लेकर के हेल्थ, एजुकेशन से लेकर के स्कील, स्कील डेवलप्मेंट, माइनिंग से लेकर के टीमबर, अनेक शेत्रों में करीब पचास बिजनेस एग्रिमेंट हुए हैं इनसे कई बिलियन डॉलर्स के व्यापार के निवेश की अपेक्षा है फ्रेंट्स, फारिस के विकास में और योगदान देने के लिए भारत वन बिलियन डॉलर्स की लाइन अप क्रेडिट देगा यह पहला मोका है कि हम किसी देश के छेत्र विशेश को लाइन अप क्रेडिट दे रहे हैं मेरी सरकार की एक्ट इस्ट पॉलिसी ने इस एशिया को एक्टिवली एंगेज किया है और आज की यह गोष्णा एक्ट फार इस्ट का टेक ओप पॉइंट साबीत होगी और यह मेरा पक्का विश्वास है यह कदम हमारी एकोनामिक डिप्लोमेसी में भी एक नया आयाम जोड रहा है मेत्र राष्टों के रीजन्स के विकास में हम उनकी प्राथ्विक्ताओं के हिसाब से एक्टिव भागिदार बनेंगे फ्रेंट्स भारत की प्राचिन सब्वेता के मुल्यों ने हमें सिखाया है कि प्रकृति से उतना ही ले जितने की जरूरत है हम प्रकृतिक समसाधनों के समर्धन पर विश्वास करते हैं प्रकृति के साथ यही तानमेल सदियों से हमारे अस्तित्व और विकास का एहम हिस्सा रहा है फ्रेंट्स जिन देशों में भारतिय डायस्फोरा है वहां के लीडर्स जब भी मुझे मिलते हैं भारतियों के सरम, इमांदारी, अनुशासन और निष्ठा की भरपूर प्रसमसा करते हैं भारतिय कंपनियों ने, कारुबारियों ने, दुनिया भर में कितने ही छेत्रों के विकास में योगदान किया है वेल्थ क्रियेशन का काम किया है साथ ही भारतियों ने और हमारी कंपनियों ने स्थानिय सम्वेद्राओं और संस्कृति का हमेशा आदर किया है मुझे पक्का भरोसा है कि भारतियों का पैसा, पसीना, प्रतीभा और प्रोफेशनलिजम फारिस्ट में तेज विकास लाएंगे इस तन एकोनोमिक फारम में भारत ने पार्टिफिशेपेशन के जो उत्तम प्रनाम आए हैं उन्हें आगे बढ़ाने के लिए मैं फारिस के सभी ग्यारा गवरनर्स को भारत आने का निमंतर देता हूँ फ्रेंट्स मैंने और राश्पती फुतीन ने भारत रूस सहयोग के लिए एंबीशियस टार्गेट रखे है हमारे समन्दों में हमने नए आयाम जोड़े हैं उनको विवीतता दी है समन्दों को सरकारी दाइरे से बाहर लाकर के प्राइवेट इंडिस्री के बीच ठोज सहयोग तक पहुँचाया है उनको राध्धानियों से बाहर स्टेट्स और रीजन सक ले गए हैं हमने हर शेत्र में सहयोग को अपनी स्पेशल और प्रिविले स्ट्रेजिक पार्टरशिप के साचे में बढ़ाया है ढाला है हम मिलकर स्पेस की दुरियां भी पार करेंगे और समंदर की गहराईयों से समरुद्धी भी निकाल के ले आएंगे फ्रेंट्स इंडो पैसिपिक रीजिन में सहयोग का नया दोर हम शुरू करने वाले हैं वाल्दी वस्तोग और चेने के बीच जब शिप चलने लगेंगे जब वाल्दी वस्तोग नौर्थ इस्ट एश्या के मार्केट में भारत का स्प्रिंग बार्ड बनेगा तब भारत रूस के साज़ेदारी और गहरी होगी और फलेगी और फुलेगी तब फारिष्ट एक और उरेशियन उनियन और दूसरी और ओपन फ्री और इंक्लूजीव इंडो पैसिपिक का संगम बनेगा इस ख्षेत्र में हमारे समंदों का मजबूत आदार होगा रूल बेस ओडर, सोवरनिटी और टेरिटोरियल इंटेग्रेटी के लिए सम्मान और अंदरुनों मामलों में दखल से परहेज फ्रेंट्स मशूर फिलोसोफर और लेखक टॉल्स्टोई भारत के वेदों के अपार ज्ञान से बहुत प्रभावित थे और यह वेद वाक्य तो उन्हें बहुत पसंद था एकम सत्थ वीपराहा बहुधा वदंती उन्होंने अपने शब्दों में इसे ऐसे कहा था All that exists is one. People call that one by different names. इस वर्ष पूरा विश्वा महत्मा गांधी की एक सो पचाशवी जन्मजेंती मना रहा है Tolstoy और गांधी जी ने एक दूसरे पर अमीत प्रभाव छोड़ा था आईए भारत और रूस की साजा प्रेणा को हम और मजबूत करें एक दूसरे की तरक्की में और अधिक भागिदार बनें अपने शेड रिजन और विश्व के स्टेबल और सिक्वर भविश के लिए मिल करके काम करें यह हमारी साज़दारी के नए अध्याय की शुरुवात होगी मैं जब भी रूस आया हूँ तो भारत के लिए यहां प्यार, मैत्री भाव और सम्मान ही पाया है आज भी इनी भावनाओं का अनमोल उफार और गहरे सयोग का संकल्प यहां से लेकर के जा रहा हूँ मैं अपने मित्र राश्प्रती पुतीन का विशेश धन्यवाद करना चाहूँगा हम जब भी मिलते हैं तो बहुत खुले दिल से और बहुत समय लेकर के मिलते हैं कल अपनी तमाम विश्टताओं के बीच उन्होंने मेरे साथ अलग-अलग स्थानों पर कई घंटे विताएं और रात के एक बज़े तक हम एक साथ रहें मेरे लिए ही नहीं बलकि भारत के प्रती उनके मन में जो प्यार है वो उसमें जलगता है मुझे यहां की और भारत की एक और सांस्कितिक समयनता दिखाई दे रही है मेरे होम स्टेट गुजरात में बाई बाई की जगह बाई बाई नहीं कहते हैं बाई बाई की जगह आव जो कहते हैं जिसका मतलब है आप फीर जल्दी आएए यहां कहते हैं दस्वी दानिया तो मैं आप सब को कहता हूँ आव जो दस्वी दानिया बहुत बहुत धन्यवाद स्पासिवा बल्चोई